तो यहां पर बोन्स एक दूसर के बगल में होती है और जब कोई मुव्मेंट होता है तो यह आपस्क में मूव करती है यह एक दूसरे के उपर मूव करती है एक दूसरे के उपर स्लाइड होती है यह रब होती है यह गलाइड होती है तो इस तरह से यह से गलाइडिंग चॉइंट बोलते हैं आप इस animation में देख पा रहे होंगी, यहां पे दो bones हैं, दो एक flat surface की तरह हैं, जो एक दूसरे के उपर slide हो रही है, glide हो सकती है, एक दूसरे के उपर घिसट सकती है, या एक दूसरे के उपर rotate हो सकती है. For example, जो हमारे wrist में लिए, जैसे मैंने आपको अपने bone anatomy के chapter बताया थे, कि हमारे 1 wrist में 8 कर्पस होते हैं, तो यह कर्पस एक दूसरे के बगल में होते हैं, और जब बी wrist में movement होता है, तो यह एक दूसरे के उपर glide होते हैं, एक दूसरे के उपर slide होते हैं, तो इस लाइक के joints होत और जब भी कोई ankle में movement होता है तो यह एक दूसरे के उपर glide करते हैं, slide करते हैं इन्हें भी हम gliding joint का एक example की तरह ले सकते हैं I hope आप समाझ गया होगे कि gliding joint में हमेशा flat surface involved होते हैं जो एक दूसरे के उपर glide करते हैं या एक दूसरे के उपर rotate करते हैं Gliding joints को हम plane joint भी बोलते हैं अब बात करते हैं हम अपने second joint की, जो है pivot joint इस joint को हम clockwise joint भी बोलते है या rotary joint भी बोलते है pivot joint एक ऐसा joint है, जो bones को मदद करता है rotate करने में अब यहाँ पर होता है कि जो pivot joint होता है यह एक aisa joint होता है जहां पर एक cylindrical bone किसी दूसरे bone के notch के अंदर rotate करती है या फिर किसी ligament के अंदर जो ring बना रहा है उसके अंदर ये cylindrical bone rotate करती है और example जो हम ये supination pronation action perform कर पाते हैं हम ये इसलिए perform कर पाते हैं क्योंकि elbow joint और wrist joint में हमारे एक pivot joint present होता है अगर हम typical pivot joint के बारे बात करें तो जो हमारा ये proximal radial joint होता है जहां पर क्या होता है हमारी जो radius bone है इसका upper portion होता है ये एक circular shape में रहता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये जाके अलना के notch में fit होता है और फिर इसकी उपर से radius bone की उपर से एक ligament जो एक ring तरह का दिखता है इसका काम होता है कि जब हमारी radius bone rotate करें तो उसको stabilize करें उसको उस axis से बाहर ना निकल दें उसको अपनी जगह पर बना के रखें जिसे कारण जो ये radius bone है जब हम ऐसे pronation supination करते हैं तो rotate होती है जैसे आप इस ग्राफिक्स में देख पा रहे होंगे exactly same structure आपके wrist में भी present होता है जहां पर आपकी अलना bone rotate करती है radius bone के notch पे जैसे कि आप इस ग्राफिक्स में देख पा रहे होंगे I hope आपको ये pivot joint अच्छी तरह से clear हो गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि इस pivot joint में हमारी bones rotation perform कर सकती है यह externally rotate कर सकती है जैसे हम इस supination perform करते हैं internally rotate कर सकती है जैसे हम इस production में perform करते है action अगर आपको अभी भी pivot joint नहीं clear होगा है तो जड़ा सोचिए कैसे आपकी गर्दन इधर उधर turn कर सकती है जड़ा सोचिए तो यहां पर गर्दन को इधर उधर घुमाने के लिए कोई न कोई mechanism हमारे body के अंदर होता है तो यह जो mechanism होता है यह भी pivot joint है क्योंकि यहां पर ही आपकी जो गर्दन है वह एक axis पर rotate करती है इस तरह से ओके आपके गर्दन म present होता है जिसको हम median atlanto axial joint बोलते हैं जो आपके इस skull को हमारे vertebrates से connect करती है median atlanto axial joint में आपकी जो upper neck है यह connect होती है आपके cervical C1 and C2 vertebrates से इसी joint करन आप अपनी गर्दन को इधर उधर घुमा सकते है I hope आपको pivot joint क्या होता है पूरी तरह से clear हो गया होगा आज के वीडियो में इत्ता ही हम मिलेंगे अपने next वीडियो में जहां पर मैं आपको बांकी बच्छे synaval joint के types के बारे में बताऊंगा और वीडियो के लास में आपको पता ही आपको क्या करना है वीडियो पे like, comment जरूर करें इस वीडियो को share करें ताकि देश के हर कोने तक पहुंच सके और अगर आप में चैनल पहली बार आए हैं तो मेश्यों में चैनल को subscribe कर लें and hit the bell icon ताकि इसी तरह की informative information आप से कभी miss न जो दो तो दो हैं इसे के ताकिछ को